नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel prega hub में। तो आज मैं फिर से एक बार आपके लिए gender prediction का एक सीक्रेट तरीका लेके आया हूं। दोस्तों, आपको YouTube पर और इंटरनेट पर ऐसी बहुत सी तरीके पता लग, लगा सकते हैं, लेकिन आप इस बात को सोचते हैं कि यह तरीके जो बता रहे हैं सही है या गलत है। तो जो सीक्रेट तरीका आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा वह अधिकतर सटीक ही बैठता है। दोस्तों, वैसे तो अल्ट्रासाउंड या फिर किसी डॉक्टरी तरीके से द्वारा चेक करवाने पर लड़ घर में पढ़ रहा शिशु लड़का है या लड़की, यह एक कानूनी जुर्म है। लेकिन आप घर बैठे अपनी उत्सुकता को कम करने के लिए इन तरीकों को अपना सकते हैं। लेकिन आज इस वीडियो में मैं आपको एक ही तरीका बताऊंगा। अगर प्रेगनेंसी के आपके महीने चल रहे हैं और आपने तीन महीने गुजार लिए हैं तो इसके बाद आपके शरीर में थोड़ा सा हार्मोन का चेंजेस होता है। दोस्तों, गर्भ में Baby boy होने के हार्मोन्स अलग होते हैं और गर्भ में लड़की होने के हार्मोन्स अलग होते हैं। तो ये जो तरीका है और यह जो उपाय है, यह आपको अपने चेहरे पर देखने को मिलता है। जो symptoms मैं आपको बता रहा हूँ यह आपको अपने चेहरे पर देखने के लिए मिलते हैं। चौथा महीना लगने पर आपको चेहरे पर थोड़ी सी चेंजिंग देखने को मिलती है। अगर दोस्तों आपको प्रेगनेंसी से पहले आपके चेहरे पर साफ चेहरा साफ था और प्रेगनेंसी होने के बाद आपको अपने चेहरे पर कील मुहासे या फिर आपका चेहरा बेजान सा दिखाई दे रहा है, आपको लग रहा है कि चेहरा आपका पहले से ज़्यादा खराब हो गया है, आपके चेहरे की चमक कम हो गई है, तो आप अनुमान लगा सकते हैं आपके गर्भ में जो बच्चा पल रहा है वह एक Baby boy है कि आपके घर एक प्यारा सा बेटा आने वाला है। दोस्तों, सौ में से अस्सी परसेंट महिलाओं पर यह तरीका सटीक बैठता है और बीस परसेंट महिलाओं पर यह अपोजिट बैठता है। लेकिन अधिकतर महिलाओं पर यह सटीक देखा गया है। लेकिन मैं आपको यह बात सौ परसेंट नहीं कह रहा हूं। दोस्तों, चेहरे पर हार्मोन्स का चेंज होना gender prediction की ओर इशारा करता है। आप अपनी नोज में भी चेंजिंग देखती हैं प्रेगनेंसी से पहले, और प्रेगनेंसी से पहले आपकी नाक सही थी, यानी कि जैसी थी वैसी है, और प्रेगनेंसी के चौथे महीने के बाद वह थोड़ी सी अगर आपको उसमें चेंज या फिर वह आपको मोटी नजर आ रही है, तब भी गर्भ में यह Baby boy होने का symptoms होता है। दोस्तों, चेहरा भी आपका बता सकता है प्रेगनेंसी के दौरान आपके गर्भ में लड़का पल रहा है या एक लड़की पल रही है। दोस्तों, आपके साथ भी यह हुआ है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
Thanks for watching video.